सारे गमा कारवा 2.0 ये गाना जैसे ही रिलीज हुआ था वैसे ही काफी पॉपिलर हो गया था और जानते हैं हैं इस गाने के लिरिसिस्ट नूर देवासी जी उस दौर के लेसर नोन लिरिसिस्ट में से एक थे लेकिन इस गाने के बाद काफी पॉपिलर हो गए थे ये गाना आज भी आशा जी और ओपी नईयर जी के टॉप फाइव गानों में से एक गिना जाता है In fact, ये गाना 2015 में शान पाकिस्तान फंक्शन के लिए भी सिलेक्ट किया गया था जब दिल्ली में पाकिस्तान कल्चर को सेलिब्रेट किया गया था चलिए इस गाने से जुड़ी और फी बाते आपको बताओंगे लेकिन अभी के लिए शुरू करते हैं आज का प्लाटनुम सॉंग अफ ते डे चलू दिल जूम जाए ऐसी बाहरों में दे चलू आओ हुजूर आओ जैनरीली सेविन्टीज के दौर के हिंदी गानों में लड़के शराब पी कर गाना गाते थे लेकिन इस गाने में फिल्म की लीड अक्ट्रिस बबीता जी ने ऐसा किया था जो अपने आप में एक युनीक बात थी वैसे इस गाने का एक और mixed version बना था जैसे गाया था करुनेश ने Global Spirit आलबम के लिए और इस आलबम को अमेरिका में Best Club आलबम का अवर्ड भी मिला था साल 2007 में हम सफर बनो हम राज हम खयाल तो हम नजर बनो तै होगा जिन्दगी का सफर हम सफर बनो आशा जी उन Rare Singers में से एक हैं जिन्होंने फिल्मों में Golden Era के सितारों के लिए तो गाया ही है लेकिन 90's में उनके बच्चों के लिए भी गाया है जैसे कि बबीता जी के लिए गाया फिर उसके बाद उनकी बेटियों याने की करीना और करिश्मा के लिए भी गाया अल्सो किस्मत फिल्म बबीता जी की चौथी फिल्म थी और इस गाने से उन्हें काफी popularity मिली थी वैसे काफी कम लोग जानते हैं कि बबीता जी अपनी contemporary साधना शिव्दसानी जी की first cousin है लेकिन personal family problems के कारण दोनों में बातचीत बंद थी तो ये था आज का platinum song of the day आओ हुजूर तुमको किस्मत फिल्म का ये गाना मैं हूँ रुची आपके साथ किस्मत फिल्म की कहानी मनमोहन देसाई जी ने लिखी थी और उसे direct भी उन्होंने ही किया था वैसे जानते हैं आप उनकी directorial debut film थी राज कपूर और नूतन स्टारर चलिया जो box office पर ठीक ठाकी चली थी लेकिन music director कल्यान जी आनन जी के career की landmark film बन गई थी वैसे मनमोहन देसाई जी एक middle class family से बिलॉंग करते थे और Bombay को काफी अच्छी तरह से जानते थे इसलिए अपने तजूर्बे से ऐसी कहानिया लिखी उन्होंने फिल्मों के लिए जो common man को अपील करती हूँ also उन्होंने critics की कभी परवा नहीं की क्योंकि वो फिल्म में audience के लिए बनाते थे और उनका ही verdict मनमोहन जी के लिए माइने रखता था चलिए सुनते हैं ये छलिया आफ हमसे ही मुकेश जी का अगला काना दम दम दिगा दिगा मौसम भिगा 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 बिंपिये मैं तो गिरा मैं तो गिरा मैं तो गिरा है अल्ला सूरत आपकी सुभान अल्ला है अल्ला सूरत आपकी सुभान अल्ला डम डम दिगा डिगा मौसम भिगा भिगा बिंपिये मैं तो गिरा मैं तो गिरा मैं तो गिरा है अल्ला सूरत आपकी सुभान अल्ला है अल्ला सूरत आपकी सुभान अल्ला तेरी अदा महवा क्या बात है अखियां जुकी जुकी बातें रुकी रुकी देखो कोई रहे आज लुख गया है अल्ला सूरत आप की सुभान अल्ला है अल्ला सूरत आप की सुभान अल्ला डम डम डिगा डिगा मौसम भीगा भीगा बिन पिये मैं तो गिरा मैं तो गिरा मैं तो गिरा है अल्ला सूरत आप की सुभान अल्ला है अल्ला सूरत आप की सुभान अल्ला सनम हम माना गरीब है नसीबा खोटा सही दिल ये ख़जाना है पार का आए अल्ला सूरत आपकी सुभान अल्ला आए अल्ला सूरत आपकी सुभान अल्ला डम डम डिगा डिगा वो सम भीगा भीगा बिन पिये में तो गिरा में तो गिरा में तो गिरा में तो गिरा आए अल्ला सूरत आपकी सुभान अल्ला आज का Platinum Song of the Day बना हुआ है आशा जी का सुपर हिट गाना आओ हुजूर तुमको मैं हुरुची आपके साथ ये बात तो हम सब जानते ही हैं कि आशा जी का करियर बनाने में ओपी नईयर सहाब का बहुत बड़ा हाथ था क्योंकि आशा जी का असली potential उन्होंने ही टाप किया दोनों ने साथ में कुछ 300 से भी जादा गाने किये लेकिन पता है नईयर सहाब astrology जानते थे और उन्हें पहले ही पता था कि उनका और आशा जी का association जादा सालों तक नहीं चलने वाला है कुछ तो किस्ता हुआ था जो नईयर सहाब को पसंद नहीं आया और around 1972 ये दोनों अलग हो गए लेकिन इस बात से उन्होंने कभी भी नहीं नका रहा कि आशा जी उनके life की सबसे important person थी चलिए फिलहाल सुनाते हैं किस्मत फिल्म से ही एक और काना आपको लाखों है यहां दिल वाले और प्यार नहीं मिलता आखों में किसी की वफा का एकरार नहीं मिलता लाखों है यहां दिल वाले और प्यार नहीं मिलता आखों में किसी की वफा का एकरार नहीं मिलता में हे फिल में हे फिल जा देखा हर दिल में समा कर देखा हर साज पे गा कर देखा में हे फिल में हे फिल जा देखा हर दिल में समा कर देखा हर साज पे गा कर देखा दिल को कहीं चैन न मिला मैं तो दुनिया में प्यारे अकेला ही रहा राखों हैं यहां दिल वाले और प्यार नहीं मिलता आखों में किसी की वफात का एकरार नहीं मिलता इस दिल को कहां ले जाएं कुछ आप अगर फरमाएं तो आपके हम हो जाएं इस दिल को कहां ले जाएं कुछ आप अगर फरमाएं तो आपके हम हो जाएं केहे दो हमें हस के जरा और केहे दो हमें हस के जरा अजी जो कुछ भी दिल ने तुम्हारे है कहां लाखों है यहां दिल वाले और प्यार नहीं मिलता आखों में किसी की वफा का इकरार नहीं मिलता लाखों है यहां दिल वाले और प्यार नहीं मिलता आखों में किसी की वफा का इकरार नहीं मिलता आज का Platinum Song of the Day जिसे मैं याने की रूची और आप सेलेब्रेट कर रहे हैं वो है किसमत फिन का गाना आओ हुजूर तुमको आई होप आपको यह गाना इस गाने से जुड़ी सभी बातें और यादें बेहर पसंद आई हों अगर हां तो नीचे comment section में लिख के बताईए थोड़ी थारीफ कीजिए मैं और आप बाते करेंगे उसी के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए सारे गामा music चानल को subscribe कीजिए और एक बार फिर से सुनिए आज का Platinum Song of the Day मेरे सारे गामा कारवां से सुनिए ज़रा हम से रोशन है चांद और तारे हम को डामन समझे घैरत का उठ गए हम अगर जमाने से नाम मिट जाएगा मुहबत का दिल है नाजुक कली से फूलों से ये न तूटे खयाल रखियेगा और अगर आप से ये तूट गया जाने जा इतना ही समझेगा फिर कोई बावर मुहबत की अपनी जुल फिर नहीं सवारेगे आरती फिर किसी कनया के कोई राधा नहीं उतारेगे आओ हुजूर तुम को सितारों में ले चलू दिल जुम जाए ऐसी बहारों में ले चलू आओ हुजूर तुम को सितारों में ले चलू दिल जुम जाए ऐसी बहारों में ले चलू आओ हुजूर आओ हम राज हम खयाल तो हम हम नजर बन रहे होगा जिन्दगी का सफर हम सफर बनो हम राज हम खयाल तो हम नजर बनो तै होगा जिन्दगी का सफर हम सफर बनो हम आओ हम आओ हम आओ चाहत के उजले उजले नजरों में ले चलू दिल जूम जाए ऐसी बाहरों में ले चलू आओ हुजूर आओ लिख दो किताब जिल पे कोई ऐसी दास तां जिसकी मिसाल रे न सके साथ आसमा आओ हुजूर लिख दो किताब जिल पे कोई ऐसी दास था जिसकी मिसाल रे न सके साथ आसमा आओ हुजूर आओ आओ हुजूर आओ बाहों में बाहे डाले हजारों में ले चलू दिल जूम जाए ऐसी बाहरों में ले चलू आओ हुजूर तुमको सितारों में ले चलू दिल जूम जाए ऐसी बाहरों में ले चलू आओ हुजूर आओ आओ हुजूर तुमको सितारों में ले चलू झाओ हुज। तुमको सिते बाहरों झाओ हुजूर